Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Guys, आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं हमारे क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का, और ये आपके लगभग हर एक बोर्ड में है, सीबीएसई बोर्ड में है, एमपी बोर्ड्स में है, महाराष्ट्र बोर्ड में है। ये जो टॉपिक है ये सभी बोर्ड्स में है। अच्छा, लीनियर प्रोग्रामिंग में आगे बढ़ने के पहले आपको एलेवेंथ क्लास के एक टॉपिक की आपको याद आनी चाहिए। एलेवेंथ क्लास का एक टॉपिक था, क्लास एलेवेंथ का एक टॉपिक था जिसका नाम था लीनियर इनइक्वालिटीज़। तो लीनियर इनइक्वालिटीज़ जिसको बनती हैं वो ये टॉपिक लीनियर प्रोग्रामिंग कर पाएगा। लीनियर प्रोग्रामिंग को इन शॉर्ट में एलपीपी बोलते हैं, क्योंकि इसका पूरा नाम है लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स, ठीक है ना। तो लीनियर इनइक्वालिटीज़ हमको इस क्वेश्चन के लिए, इस चैप्टर के लिए हमको लीनियर इनइक्वालिटीज़ की जानकारी होनी चाहिए। और लीनियर इनइक्वालिटीज़ हमने क्लास एलेवेंथ में दो टाइप की पढ़ी हैं, एक वन वेरिएबल और एक टू वेरिएबल, ठीक ना। तो यहाँ पे हमको दोनों की जानकारी पता होनी चाहिए कि वन वेरिएबल और टू वेरिएबल इनइक्वालिटीज़ क्या होती हैं। तो अच्छी बात यह है कि अगर आप एलेवेंथ क्लास में हैं तो भी आपको मैं वीडियो ऐसा बना रहा हूँ कि आपको पूरा पूरा सीखने को मिलेगा, और अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हैं तो भी आपको सीखने को मिलेगा। पहले मैं पूरा एलेवेंथ का पोर्शन कवर करूंगा इसमें बेटा, और फिर मैं इसके बाद बेटा इसमें ट्वेल्थ का पोर्शन कवर करूंगा। तो आइए सबसे पहले मैं इसमें क्लास एलेवेंथ का पोर्शन शुरू करता हूं जिसका नाम है लीनियर इनइक्वालिटीज़। लीनियर इनइक्वालिटीज़। अब देखिए इनइक्वालिटीज़ का मतलब क्या होता है, इन लगा है, जहां पे इन लग जाता है इसका मतलब होता है, है ना, लीनियर इनइक्वालिटीज़ इन्हीं को बोलते हैं, और इन्हीं को बोलते हैं linear inequations. Linear inequations, I inequations. देखिए जहां पे इन लग जाता है इंग्लिश में उसका मतलब हो जाता है ना हो, मतलब इन इक्वेशन मतलब इक्वेशन ना हो, इक्वेशन ना हो। कौन सा इक्वेशन ना हो? लीनियर इक्वेशन ना हो। आपने लीनियर इक्वेशन देखा है, क्या था लीनियर इक्वेशन आपका बेटा? टू वेरिएबल में आपने लीनियर इक्वेशन खूब पढ़ा है क्लास टेंथ में, और आपका लीनियर इक्वेशन था A X plus B Y plus C equal to zero. ये क्या देता था बेटा? जब आप इसको ग्राफ में प्लॉट करते थे तो ये आपको एक स्ट्रेट लाइन देता था, ये आपको एक स्ट्रेट लाइन देता था, ये एक्स एक्सेस था, ये वाई एक्सेस था, और जब आप इसको ग्राफ में प्लॉट करते थे तो ये आपको एक स्ट्रेट लाइन दिया करता था। और इस, इसके सॉल्यूशंस क्या होते थे? स्ट्रेट लाइन के ऊपर जो भी अपने पॉइंट बैठे होते थे ये इसके सॉल्यूशंस होते थे। These are called solution of these straight line. तो एक स्ट्रेट लाइन में कितने कितने सॉल्यूशंस होते हैं, देयर आर इनफाइनाइट सोल्यूशन. अगर सिंगल स्ट्रेट लाइन की बात करो बच्चों तो कितने सोल्यूशन होते हैं बेटा?
इन्फिनाइट
इनफाइनाइट सोल्यूशन होते हैं। हाँ, अगर दो स्ट्रेट लाइन की बात करोगे तो फिर तो वो pair of linear equation chapter वो एक अलग चीज़ हो जाएगी। अब यहाँ पे इनफाइनाइट सोल्यूशंस होते थे क्योंकि एक लाइन में एक लाइन इनफाइनाइटली जाती है, आगे भी पीछे भी, इसलिए हम इसको हम डबल एरो लगा देते हैं। और इसके ऊपर बेटा un number infinite number of point इस इसके ऊपर बैठे होते हैं, इसके ऊपर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स बेटा बैठे होते हैं। So there are how many solutions? Infinite solutions. तो यहाँ बेटा इनफाइनाइट सोल्यूशन है, ठीक है ना। हमने ये इक्वालिटीज कहाँ पढ़ी? क्लास एट्थ नाइन टेंथ ऐसे हमने इसमें इक्वालिटीज पढ़ी, इक्वेशन के बारे में पढ़ा और ये देखा कि इसके ऊपर बहुत सारे पॉइंट होते हैं। नाइन्थ क्लास में हमको बोला गया इसके ऊपर बैठे हुए तीन पॉइंट निकालो, तो मैं एक्स की रैंडमली वैल्यू वन टू थ्री डालता था और वाई की वैल्यू आते जाते थे और हम पॉइंट बनाते जाते थे, आपको शायद याद होगा।
हाँ।
क्लियर है ना? तो इनफाइनाइट पॉइंट होंगे, इससे हमें मतलब नहीं है। अब देखिए अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं इन इक्वेशंस। अभी तक देखा इक्वेशन जो इक्वेशन है, अब हम इन इक्वेशंस पढ़ने वाले हैं। तो इक्वेशन को नज़र में रख के हम कितने टाइप के इन इक्वेशन बना सकते हैं, आप देखिए। इक्वेशन मेरे पास क्या है, A x plus B y plus C equal to zero, ये मेरे पास इक्वेशन है। अब इसको ध्यान में रख करके मैं कितने प्रकार के इन इक्वेशंस बना सकता हूं। तो एक मेरे पास हो सकता है A x plus B y plus C is greater than zero, और दूसरा है A x plus B y plus C less than zero. बेटा ये कहलाते हैं inequation. So this is first linear inequality. Linear इसलिए क्योंकि एक्स की पावर वन वाई की पावर वन है। दूसरी ये लीनियर इनइक्वालिटी क्योंकि अगेन यहाँ एक्स की पावर वन है वाई की पावर वन है। So these inequalities as here equal equal यहाँ पे नहीं है, इसलिए इसको हम इनइक्वालिटी बोलेंगे या इनइक्वेशंस बोलेंगे। Okay, so these are called linear inequalities.
हाँ।
ये प्योर हैं, कैसी हैं ये दोनों? प्योर हैं क्योंकि इसमें इक्वल वर्ड नहीं है, तो ये इनइक्वालिटी जो है ये प्योर है, ठीक है ना। बट एक और मेरे पास बन सकती है A x plus B y plus C greater और equal to zero and A x plus B y plus C less than और इक्वल टू जीरो। ये बेटा इक्वालिटी के साथ साथ इसमें इक्वल भी लगा है जीरो के। ओके, इनइक्वालिटी के साथ साथ इन इक्वेशंस के साथ साथ इसमें इक्वेशन भी मिक्स है, तो ये इम्प्योर है। क्या है बेटा ये?
इम्प्योर
इम्प्योर है। अब मैं आपको ग्राफिकली समझाऊंगा कि प्योर और इम्प्योर का मतलब क्या होता है, है ना। देखिए सबसे पहले मैं एक लाइन बना लेता हूं, वही A x plus B y plus C equal to zero, ठीक है ना। ये देखिए मेरे पास एक्सेस है, ये एक्स एक्सेस है, ये मेरे पास में वाई एक्सेस है, और मैंने एक लाइन बना ली बेटा, ये मेरे पास है ए एक्स plus b y plus c equal to zero की line, A x plus b y plus c equal to zero की लाइन है। लाइन बनाने का काम बेटा आपका रहेगा, आप इसे मत समझ लेना कि हमेशा ऐसी ही लाइन बनेगी, है ना। लाइन आप बनाएँगे, कैसे बनाएँगे आप जानते होंगे, क्लास टेंथ इलेवेंथ में आपने बनाई होगी, वैसे लाइन बनाएँगे। तो ये आपने बेटा A x plus b y plus c equal to zero बना दिया, ओके। देखिए जब आप कहते हैं कि A x plus b y plus c greater than zero, यहाँ मैं लिख रहा हूँ, देखिए ब्लैक तो कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो जाएगा, मैं वाइट पेन से लिखता हूँ, ये येलो लेता हूँ। देखिए जब आप कहते हैं A x plus b y plus c is greater than zero, greater than zero, तो आप बात करते हैं लाइन के ऊपर वाले पार्ट की, यानी कि अपर हाफ प्लेन। क्या बोलते हैं इसको?
अपर
अपर हाफ प्लेन। अब याद रखिएगा ये मेरी पीली कलम देखिए इस लाइन पे नहीं चलेगी, ये इसके ऊपर चलेगी, मतलब लाइन का कोई भी पॉइंट मेरे पास शामिल नहीं है, है ना।
नहीं
तो लाइन, लाइन को मेरे को टच नहीं करना है, या टच हो भी जाए तो ऐसे बबल लगा देना है, भैया साहब हम लाइन नहीं छू सकते हैं क्योंकि आपने इक्वल नहीं लगाया है, ठीक है ना।
हाँ
तो ये बेटा ये कहलाएगा ये ऊपर का, ठीक है ना। तो ये ऊपर का जो पार्ट जाता है बेटा, इसको हम बोलते हैं ओपन हाफ प्लेन। क्या बोलते हैं बेटा?
ऊपर हाँ
ओपन हाफ प्लेन, ठीक है। तो ये देखिए लाइन को टच नहीं करेगा ये पॉइंट, ठीक है ना। ये ओपन हाफ प्लेन अपने पास में कहा जाएगा।
हाँ
There two two half plane बनते हैं बेटा, तो ये उसको upper half plane open half plane दोनों ही हाफ प्लेन्स होते हैं, ठीक है ना। तो ये ऊपर वाला हाफ प्लेन बन जाएगा इस तरीके से। क्लियर है बेटा? अगर मैं बात करूं दूसरे इक्वेशंस की, दूसरा equation suppose A x plus B y plus c is less than zero, मतलब कि जीरो, जीरो तो मतलब इस लाइन से नीचे वाला, कम वाला, है ना। तो ये देखिए आप अभी भी इसको टच नहीं कर सकते हैं क्योंकि लाइन के पॉइंट को टच करने की इजाज़त आपको नहीं है।
नहीं
ये देखिए, ठीक है ना, ये थ्रू आउट। तो ये जो बेटा, ये जो इनइक्वालिटी होती है ये आपको क्या प्रोवाइड करती है? रीजन प्रोवाइड करती है। क्या प्रोवाइड करती है? रीजन, यानी इलाका इतना बड़ा। इक्वालिटी केवल आपको लाइन की पॉइंट प्रोवाइड करती थी और इनइक्वालिटी आपको बेटा क्या प्रोवाइड करती है? पूरा पूरा रीजन, पूरा पूरा रीजन।
रीजन
समझ गए ना? पहले आप केवल लाइन में खेल सकते थे, अब आपका पूरा क्षेत्र है आपका है, समझ गए? आप इस इलाके के मालिक हैं। तो ये रीजन क्या कहलाएगा? This region is called A x plus B y plus c less than zero. और ऊपर वाला रीजन क्या कहलाएगा बेटा? येलो वाला, है ना, ये कहलाएगा ऊपर वाला A x plus B y plus c greater than zero. बोलिए क्लियर है?
हाँ
अभी आपने देखा ओपन हाफ प्लेन देख लिया है ना। अब मैं आपको क्लोज हाफ प्लेन बता रहा हूं। तो जैसे आपके पास इनइक्वालिटी है A x plus B y plus c is greater और इक्वल टू जीरो। देखो भाई साहब, मतलब अब लाइन के भी पॉइंट आपको कंट्रीब्यूट करने हैं। अब लाइन के भी पॉइंट जो हैं वो आपके सॉल्यूशंस में पार्टिसिपेट करेंगे। करेंगे कि नहीं करेंगे बोलो?
हाँ
क्योंकि आपके सामने इक्वल भी लगा है, तो पहले तो एक लाइन बना लो, ओके, और फिर इसके बाद लाइन के भी पॉइंट और साथ में ये भी पॉइंट।
ठीक है? तो पहले क्या चल रहा था, उसका नाम था ओपन हाफ, मगर अब ये बेटा अब लाइन के पॉइंट हो चुके हैं शामिल, तो इसको हम क्या बोलेंगे, क्लोज हाफ। क्या बोलेंगे बेटा, क्या बोलेंगे बेटा, क्लोज हाफ प्लेन, है ना।
क्लोज
इसे आप ओपन हाफ प्लेन, इसे क्लोज हाफ प्लेन बोलते हैं। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? क्लियर हो गया ना, क्लोज हाफ प्लेन।
हाँ।
ऐसे ये तो ऊपर वाला हो गया। ऐसे डाउनवर्ड जब आप जाओगे A X plus B Y plus C less than और इक्वल टू जीरो, तो बेटा डाउनवर्ड जाएगा आपका नीचे वाला, ठीक है ना। मैं इसको येलो कलर से शो कर देता हूँ। तो ये देखिए बेटा, ये नीचे की तरफ क्लोज हाफ प्लेन जाएगा, A X plus B Y plus C less than और इक्वल टू जीरो। कहिए कोई दिक्कत? तो ये डाउनवर्ड आपके पास जाएगा A X plus B Y plus C less than और इक्वल टू जीरो, ठीक है। अच्छा एक और अच्छी आदत मैं आपको बताऊं बेटा, जब भी आप ओपन हाफ प्लेन बनाते हो ना, A X plus B Y plus C is greater than और less than B Y plus C less than zero, तो आप क्या किया करो, आप ना, आप उस समय ये बिल्कुल डार्क लाइन मत बनाया करो, तब आप अपनी लाइन को ही डॉटेड बना दिया करो, तो सामने वाले को समझ में आ जाएगा कि लाइन पार्टिसिपेट नहीं कर रही है। आप इसको डॉट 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 शेड कर दोगे ना तो आपको लाइन जो है पार्टिसिपेट नहीं करेगी। बोलो क्लियर कि not clear? अगर आप कंडेंस, पूरी लाइन कंडेंस एकदम बना दोगे तो लोगों को लगेगा कि भाई ये पार्टिसिपेट कर रही है, बट इसको इस तरीके से बनाओगे तो ये लाइन के पॉइंट आपके शामिल नहीं होंगे। बोलो क्लियर है भाई साहब?
हाँ।
तो ये हो गया। ये अब डबल वेरिएबल में मैंने आपको दिखा दी, बट सिंगल वेरिएबल के भी कुछ क्वेश्चन काम में आते हैं। चलिए अब देखिए, दो प्रकार के सेट होते हैं या दो प्रकार के प्लेन होते हैं। एक होता है कॉन्वेक्स प्लेन, एक होता है आपका कॉनकेव प्लेन। पूछ लिया जाता है कई बार कि भाई साहब कॉन्वेक्स प्लेन कौन सा है, कॉन्वेक्स सेट कौन सा है। तो मैं अब बात कर रहा हूँ कॉन्वेक्स सेट की। मेरे पास एक डायग्राम है, अगर कोई, ये जैसे मेरे पास डायग्राम है देखिए, अगर मैंने इसके अंदर एक लाइन बनाई, ये देखिए एक लाइन है, क्या ये लाइन के सभी पॉइंट इस रीजन के अंदर हैं? बिल्कुल अंदर हैं। ये ए है, ये बी है, और ए से लेकर के बी तक के सभी पॉइंट इस रीजन के क्या हैं, अंदर हैं। तो ए से बी तक के सभी पॉइंट का जो कलेक्शन कहलाएगा वो क्या कहलाएगा, कॉन्वेक्स सेट। क्या कहलाएगा, कॉन्वेक्स सेट। क्लियर हो गया? तो a set of point in a plane is said to be convex set if line segment joining any two point on the set entirely lies within the set. अगर दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाले जितने भी पॉइंट हैं उनका कलेक्शंस, उनका सेट अगर एक गिवन सेट के अंदर पूरे तरीके से लाई कर रहा है, गिवन रीजन के अंदर पूरे तरीके से लाई कर रहा है, तो इस, तो इस प्रकार के ये जो ए और बी के बीच के सेट बने हैं उनको हम क्या बोलेंगे, कॉन्वेक्स सेट। क्या बोलेंगे बेटा, कॉन्वेक्स सेट।
कौन?
ये देख लीजिए, ये इस तरीके से ये है। तो अभी बेटा ये देखिए एक कॉन्वेक्स सेट है। क्या है ये, कॉन्वेक्स सेट है। क्लियर हो गया?
हाँ।
अब दूसरा देखिए मैं आपको बता रहा हूं, नेक्स्ट है कॉन्वेक्स सेट। अब देखिए आपको दिखाता हूं मैं, Not convex set. क्या बताऊँगा मैं? Not convex set, है ना। इसको बेटा कॉनकेव मत बोल देना, फिजिक्स वाली फीलिंग मत ले आना, इसको not convex ही बोला जाता है, ठीक है ना। तो not convex में देखिए मैंने एक आपके पास में ये, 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 ये रीज़न ड्रॉ किया भाई साहब। हमारा रीज़न ये है, जो हमारा रीज़न है वो क्या है भाई साहब, ये है। क्लियर है?
हाँ।
अब मैं इस रीज़न में दो पॉइंट ले रहा हूँ, आप देखिएगा क्या वो मेरे एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, ठीक है। ये देखिए ये गाड़ी गई है इसे लेके बी। अब आप देखिए हम, हमारा जो रीज़न था वो क्या था, ये वाला था, ये ग्रीन येलो कलर से जो शेडिंग की मैंने, मगर इतना रीज़न देखिए ये हमारे सेट के बाहर आ गया कि नहीं आ गया? आ गया ना भाई सब सेट के बाहर।
हाँ।
तो इसलिए ये जो है ये क्या है, not convex है। कैसा है ये? Not convex. Clear हुआ कि नहीं हुआ? ये बाहर आ चुका है इतना पार्ट, है ना, तो इसको हम क्या बोलेंगे, not convex, ठीक है। देखिए एक हमारा जो डिजायर्ड रीजन है वो कुछ इस तरीके से है, ये हमारा डिजायर्ड रीजन है, ठीक है ना। एक पॉइंट बेटा ए ये है, दूसरा पॉइंट भाई साहब भी ये है। अब यदि मैंने इसको ज्वाइन कर दिया इस तरीके से, तो ये देखो भाई साहब इतना पार्ट जो है हमारे रीजन के बाहर आ चुका है, ये देखिए भाई साहब आ गया है ना। तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, not convex. तो याद रखिएगा ये कॉन्वेक्स और not convex, ठीक है ना। कॉन्वेक्स और not convex बेटा बाउंडेड भी हो सकते हैं, अनबाउंडेड भी हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं ये? बाउंडेड और क्या हो सकते हैं, अनबाउंडेड। अभी जितने आपने देखे मैंने आपको बाउंडेड बताए हैं, मैंने क्या बताए हैं आपको, बाउंडेड, ठीक ना। तो अभी जितने आपने सेट देखे हैं, या तो यह हेक्सागन ले लो या पेंटागन ले लो, जो भी है बेटा ये सब के सब क्या थे, बाउंडेड हैं, ठीक है ना। बट कॉन्वेक्स सेट बेटा अनबाउंडेड भी हो सकते हैं। अभी जो आपको इसमें पढ़ना है अनबाउंडेड सेट हम बहुत सारे पढ़ेंगे। ये देखिए मेरे पास एक कॉन्वेक्स सेट है, ये मेरे पास में अनबाउंडेड है, ये देख लीजिए, ये मेरे पास एक कॉन्वेक्स सेट है, है ना। अब ये देखिए अंदर का रीजन पूरा कवर किए हुए है, बोलो जी यस और नो। अब मैं इसमें एक लाइन खींच देता हूँ तो जो पूरा कवर किए हुए, ये देखिए एक लाइन है ये, तो ये पूरे तरीके से है, बट ये ऊपर से क्या खुला हुआ है, तो क्या कहलाएगा ये, अनबाउंडेड। क्या कहलाएगा ये, अनबाउंडेड। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर कि not clear? तो ये हो गया बाउंडेड और ये हो गया अनबाउंडेड। तो बाउंडेड अनबाउंडेड की चिंता मत करिए, अभी हमको बहुत प्रैक्टिस करनी है बाउंडेड अनबाउंडेड की, वो तो मैं आपको बताऊंगा ही। अब आइए कुछ इक्वेशंस बचपन वाले आपको बता देता हूँ बेटा। X is greater than a, x is greater और इक्वल टू ए, क्लियर है। चलिए आइए देखते हैं। तो x की ये x axis बना लीजिए, ये y axis बना लीजिए। पहला क्या कह रहा है, x में कोई रियल नंबर है a उससे बड़ा, तो x equal to ए की लाइन क्या होती है बेटा, y axis के पैरेलल।
हाँ।
तो बट ग्रेटर है बेटा, तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा आप इस तरीके से डैश्ड लाइन डॉटेड लाइन खींचिए यहाँ पे, ये देखिए ये हो गया। तो x ग्रेटर देन ए मतलब ए से बड़ा तो आपका रीजन ए से दाईं तरफ जाएगा, बिकॉज ये ए है तो ए से बड़ा किस तरफ जाएगा बेटा, राइट साइड। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर, आ गया समझ में?
क्लियर। हाँ।
तो x ग्रेटर देन ए आपका इस तरीके से जाएगा, ठीक है ना। अगर आप x ग्रेटर और इक्वल टू ए, ये तो मैंने ग्रेटर बनाया है भाई साहब, अब मैं ग्रेटर और इक्वल टू बना रहा हूँ, देखिए आप, ये मैंने ग्रेटर और इक्वल टू बना रहा हूँ, ये देखिए एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये मैंने बना दी लाइन। अब तो मेरे को कंफर्म है ना कि मेरे को इक्वालिटी लेनी ही है, क्योंकि एक्स इज ग्रेटर और इक्वल टू है, तो इक्वालिटी भी है साथ ही साथ अनइक्वालिटी भी है, तो ग्रेटर देन ए मतलब ये वाले पॉइंट्स भी जाएंगे। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? सिमिलरली अगर आपसे बोला जाए x less than a, x less than a, ये लीजिए x लेस देन ए बना रहा हूँ, तो ये ए का रीजन बन जाएगा बेटा x इक्वल टू ए का। ये line x equal to A मैंने डॉट शेड करी क्योंकि शामिल नहीं है, और लेस देन मतलब बेटा कहाँ के पीछे तरफ के पॉइंट पूरे के पूरे कवर हो जाएंगे। बोलिए क्लियर कि not clear? X less than और इक्वल टू ए बेटा क्या हो जाएगा, ये लाइन बन गई हमारे पास x इक्वल टू ए और x लेस देन और इक्वल टू ए शेड करने को बोला जा रहा है, मतलब ए के पूरा पीछे का तरफ का इलाका, तो ऐसे इस तरीके से शेड हो जाएगा। Similarly y greater than a, y greater than और equal to a, y less than a and y is less than और इक्वल टू ए, चारों को मैं एक ही जगह बना के दिखाता हूँ। तो ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये वाई की वैल्यू ए समथिंग, ये मान लो y का कोई पॉइंट है, क्या है बेटा ए। अब y की वैल्यू a से बड़ी है तो कहाँ जाएगा बेटा, अपर हाफ प्लेन ऊपर की तरफ, Clear.
हाँ।
Y is greater than और इक्वल टू ए, तो इसमें कंट्रीब्यूट कर लिया लाइन ने जिसका नाम है y equal to a. y equal to a मतलब y में कुछ होगा एक्स एक्सिस के पैरेलल और ये ऊपर की तरफ जाएगा। बोलिए यस कि no?
Yes.
Y less than a, so this is x axis, this is y axis, बेटा अपर हाफ प्लेन बना के ये डाउनवर्ड बेटा नीचे की ओर y less than a, and यहाँ पे y is less than और इक्वल टू ए, तो बेटा ये y इक्वल टू ए बना के डाउनवर्ड नीचे की तरफ। बेटा एरो लगाना मत भूलना क्योंकि इसकी कभी कोई लिमिट नहीं होती है, ये एंड में जाते ही जाता है। क्लियर हो गया? एक पॉइंट और मैं आपको बता दूं, y greater than x, y less than x, y greater than और equal to x, y less than और इक्वल टू x। बेटा y ग्रेटर देन x मतलब y x से बड़ा है, तो बेटा इसके लिए ये लाइन होती है जिसको बोलते हैं y इक्वल टू एक्स। क्या बोलते हैं? y इक्वल टू, इधर तरफ y बड़ा होता है ऊपर की तरफ, इधर तरफ कौन बड़ा होता है? x। साफ दिख रहा है, देखो यहाँ x की वैल्यू ज़्यादा तेज बढ़ रही है, तो अभी तो मैंने हालांकि वो बनाई है, ग्रेटर बनाई है, तो क्या करना पड़ेगा मुझे, इसको शेड में लेना पड़ेगा। तो ये लो भाई साहब, मैं आपको इसको डॉट कर देता हूँ, कुछ इस तरीके से, ये देखिए, तो इसको डॉट शेड कर लीजिए। और बेटा ये इधर का रीजन समझना बेटा अच्छे से, क्या है बेटा ये इधर का reason, y greater than x, y greater than और इक्वल टू एक्स बेटा कैसे बनेगा? ये डॉट शेड आपने लाइन बना ली बेटा, बट अभी तो ग्रेटर और इक्वल टू बोल रहा हूँ ना, ना ना लेस देन एक्स बोल रहा हूँ मैं, लेस देन एक्स बोल रहा हूँ। तो देखिए y लेस देन एक्स का कैसे बनेगा बेटा, ये नीचे की तरफ आप शेड कर दो। अब यहाँ पे x बड़ा है और y छोटा है, क्लियर।
हाँ।
Y greater than और इक्वल टू एक्स कैसे बनेगा, तो y इक्वल टू एक्स की लाइन भी लेनी है और साथ में y के बड़े होने का इलाका ऊपर की तरफ। बोलिए यस और no. So y greater than और equal to x, y less than और इक्वल टू एक्स कहाँ बनेगा बेटा, फिर से यही लाइन ले लीजिए और y लेस देन और इक्वल टू एक्स मतलब x का इलाका, x का रीजन, x की दादागिरी कहाँ चलेगी भाई साहब, ये।
नीचे का
तो ये सारे के सारे रीज़न जनाब हमारे हो चुके हैं, ठीक है। तो आइए पहली एक्सरसाइज में हम सारे रीज़न ड्रॉ करते हैं, है ना, बिल्कुल बच्चों वाली एक्सरसाइज। आइए ड्रॉ करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न। चलिए एक्सरसाइज स्टार्ट कीजिए बच्चों। चलिए, तो एक इनइक्वालिटी का क्वेश्चन है हमारे सामने, हम ड्रॉ करते हैं। क्वेश्चन है y is greater और इक्वल टू माइनस टू। सबसे पहले क्या करेंगे, देखिए इनइक्वालिटी है और इक्वालिटी इक्वल साइड भी है हमारे पास में, तो ये y एक्सेस है हमारे पास में, ये y एक्सेस है, x एक्सेस है, इसको y डैश बोलते हैं। तो y में कितना है, माइनस टू, तो माइनस टू यहाँ पे जाएगा, माइनस टू। तो सबसे पहले एक लाइन बना लीजिए y में माइनस टू, ओके, ऐसी कुछ लाइन बन गई। ये क्या लाइन बन गई, y equal to minus two. तो इसके भी सोल्यूशंस हमको लेने हैं। अब क्या ग्रेटर, माइनस टू से बड़ा, तो भाई साहब ग्रेटर तो ऊपर होता है ना, तो ऊपर की तरफ इसका रीज़न आप शेड कर दीजिए, ठीक है ना। मेरी पेन सीधी नहीं चल सकती क्योंकि मेरे हाथ में फ्लुएंट मार्कर है, ठीक है ना, बिल्कुल फ्रिक्शनलेस। तो आप लोग इसको पेन से, उससे स्केल से अच्छे से ड्रॉ करेंगे, बिल्कुल वर्टिकल लाइन ऊपर की तरफ, तो आपका पूरा ये रीज़न बन जाएगा। डन, समझ में आ गया। एक और क्वेश्चन करा रहा हूं आपको, देखिए क्वेश्चन है x plus two y less than zero, ये आपको क्वेश्चन दे दिया, मतलब इक्वल नहीं है, मतलब कैसा हाफ प्लेन बनेगा, है ना, हाफ प्लेन बनेगा। तो सबसे पहले एक काम किया करो, इसको साइड में आप इसको x plus two y equal to zero कर लो, है ना, क्योंकि लाइन तो तलाश करनी ही पड़ेगी भले ही डॉटेड लाइन से ही। तो टू वाई इक्वल टू कितना हो गया, माइनस एक्स, तो वाई इक्वल टू कितना हो गया, माइनस ऑफ एक्स। क्लियर है, मतलब y equal to m x, जहाँ पे m नेगेटिव है, m क्या है, नेगेटिव। बच्चों मैं आपको बता दूं, अगर पॉजिटिव स्लोप होता है तो ये वाला एंगल एक्यूट बनता है, मतलब m पॉजिटिव के लिए ऐसी लाइन आएगी, है ना। कौन सी इक्वेशन है, y equal to m x, और m अगर पॉजिटिव है, m अगर पॉजिटिव होता है तो एक्यूट एंगल बनता है, m मतलब स्लोप। और अगर बेटा Y equal to m x में अगर m निगेटिव है, m क्या है, तो बेटा ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा। ये देखो, दिख रहा है आपको ऑब्ट्यूज एंगल, ये वाला, बस इतना ही फर्क है। तो एक में एक्यूट बनेगा, एक में क्या बनेगा, ऑब्ट्यूज। तो ऑब्ट्यूज कब बनेगा बेटा, जब आपके पास में ये नेगेटिव है ना। तो अभी तो हमारे पास यही केस है, हमको ये नेगेटिव दिख रहा है माइनस वन बाई टू, तो हमारी लाइन कैसे बनेगी, एक अप्रॉक्सीमेशन हमको बनाना है, कोई ऐसा क्लियर नहीं कि बिल्कुल आप पॉइंट लेके, हाँ पॉइंट लेके बनाना चाहो तो बना सकते हो, लो एक्स की वैल्यू डालते जाओ, वाई की वैल्यू निकालते जाओ, है ना। और बट यदि अप्रॉक्सीमेशन से आपको बनाना है तो कुछ इस तरीके से लाइन बनेगी आपकी। ओके, अब यहाँ पे गड़बड़ी हो गई क्योंकि हमारे पास इक्वालिटी नहीं है, इनइक्वालिटी, प्योर इनइक्वालिटी है। तो हमको यहाँ पे जो लाइन चाहिए है वो कैसी बनानी पड़ेगी भाई साहब, डॉटेड लाइन बनानी पड़ेगी। तो ये इस तरीके से आपको ये बनाना चाहिए। ओके, अब क्या कह रहा है कि y की वैल्यू जो है, हाँ वह ये देखिए, तो यहाँ से x plus two y less than zero है ना। तो y के लिए निकाल लीजिए कि x के लिए क्या ख्याल है, y लेस है ग्रेटर है। ओके, तो यहाँ देखेंगे, इसको लिख सकता हूँ मैं two y less than minus x, तो y less than minus x by two. तो क्या आ रहा है, लेस आ रहा है। क्या आ रहा है बेटा, लेस आ रहा है, मतलब जो रीज़न होगा, हम्म, जो रीज़न होगा वो कहाँ जाना चाहिए है, I think so downward जाना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे रीज़न जो है वो कहाँ जाएगा, क्योंकि माइनस, क्योंकि ये देखिए ये जो लाइन है ये क्या होगी, y equal to minus x something होगी, तो इससे नीचे की तरफ मतलब ये कहाँ जाएगा, डाउनवर्ड रीजन आपका कवर होगा। एक तरीका तो ये होता है, ठीक है ना। दूसरा तरीका क्या होता है बेटा, दूसरा तरीका ये होता है कि आप जैसे अपने पास में ये अपने पास इक्वेशन है two x plus y less than zero, ये इक्वेशन है, ठीक है ना। आप एक रेंडमली अपने मन से एक पॉइंट ले लो। फॉर एग्जांपल आपको पता है कि मेरा वन कॉमा वन यहाँ पे बैठता है, वन कॉमा वन यहाँ पे बैठता है, उससे पूछ लो कि क्यों वन कॉमा वन तुम्हारे इनइक्वालिटी जोन में आ रहा कि नहीं आ रहा है, पूछो भला। तो two into one plus one less than zero, two one या टू प्लस वन कितना, थ्री, थ्री लेस देन जीरो। बताइए ट्रू है कि फॉल्स है, क्या थ्री जीरो से छोटा होता है? नो, फॉल्स है। फॉल्स है मतलब ये पॉइंट मेरे इनइक्वालिटी जोन में नहीं है, मतलब कहाँ शेडिंग होगी बेटा, नीचे की तरफ। कहाँ होगी शेडिंग, नीचे की तरफ।
नीचे।
अब यही यदि यही सही हो जाता तो उसको वो कंटेन करके शेडिंग होती ऊपर की तरफ। क्लियर हो गया? तो अभी कहाँ जाएगी बेटा, डाउनवर्ड जाएगी, है ना।
हाँ।
तो ये हो गया आपके पास में एक सिंगल इनइक्वालिटी के रीजन ड्रॉ करना, सिंगल इनइक्वालिटी के रीजन ड्रॉ करना। फिर आपके पास क्या आने वाला है बेटा, आपको आदत डालनी पड़ेगी, आपको दो इनइक्वालिटी एक साथ आएंगी, जैसे a one x plus b one y greater than or equal to c one and a two x plus b two y less than or equal to c two, ये दोनों इक्वालिटी हैं। ओके, आपने इनको ड्रॉ कर लिया। अब मैं इनके नाम नहीं दे रहा हूँ, मैं बस आपको वो सिखा रहा हूँ कि होता कैसे है काम, ठीक है। देखिए a one x greater b one y greater than c one, मान लीजिए बेटा कि ये एक लाइन आई हमारे पास, ये एक लाइन आई है greater than C one, okay. जो इसका रीजन बेटा आपका बन रहा है, सपोज वो बन रहा है अंदर की तरफ। किसकी तरफ बन रहा है बेटा?
अंदर की।
अंदर की तरफ। जो इसका रीजन बन रहा है बेटा वो अंदर की तरफ बन रहा है, ठीक है ना। तो मैं इसका अंदर की तरफ का रीज़न ले लेता हूँ। चलिए किस कलर के, ग्रीन कलर के पेन से मैं इसके अंदर की तरफ का रीज़न ले लेता हूँ। ओके, ठीक चलेगा ना ये। तो ये मैंने अंदर की तरफ का रीज़न ले लिया, ये लीजिए, ले लिया बेटा मैंने, ये अंदर की तरफ का रीज़न पीछे की तरफ का ले लिया।
हाँ।
अब वो क्वेश्चन जब रहेगा तब आपको बना के ही पता चलेगा। अभी तो मैं मान रहा हूँ कि मान लिया इसका रीज़न जो है बेटा ये अंदर की तरफ आ रहा है, ओके। और दूसरी इनइक्वालिटी ये जो बनी है बेटा, इसको भी आपने ड्रॉ किया, तो इसको मैं किस पेन से, येलो कलर की पेन से ड्रॉ कर रहा हूँ बेटा इसका इक्वेशन, समझ गए ना।
हाँ।
सम हाउ बेटा इसका इक्वेशन जो है वो इस तरीके से आ गया। हम्म, ये लीजिए, ये इस तरीके से आ गया, ओके। ये अपनी दूसरी लाइन है, लाइन नंबर टू। <coughs> ये कौन सी लाइन, लाइन नंबर टू। अच्छा ये वाली कौन सी थी, लाइन नंबर वन। अब इसका रीज़न आपने ड्रॉ किया बेटा, तो इसका रीज़न आपने ड्रॉ किया, तो इसका रीज़न मैं ड्रॉ कर रहा हूँ बेटा पिंक कलर से, ठीक है ना। तो इसका रीज़न आप देखिए बेटा बाहर की ओर आ रहा है। कहाँ आ रहा है बेटा?
बारह।
बाहर की ओर। ये देखिए बाहर की ओर इसका रीज़न आ रहा है। तो बच्चों आपको मतलब किस चीज़ से है? आपको उस रीज़न से मतलब है जहाँ दोनों की बातें मानी जाए, दोनों की बातें मानी जाए।
मानेंगे।
समझ में आया?
हाँ।
क्लियर हो गया ना? जैसे एक आपने घर में ट्रिप परफॉर्म किया, तो मम्मी पापा ने कहा कि भाई हम तो जम्मू जाएँगे तो मंदिर के दर्शन के लिए जाएँगे, तो उनका कहना है भाई हमारी इनइक्वालिटी तो मंदिर वाली है। बोलो हाँ है ना। बच्चे कह रहे हैं हम तभी जाएँगे जब आप हमें कश्मीर ले जा करके सोनमर्ग गुलमर्ग घुमाओगे। बोलो हाँ नहीं, नहीं तो नहीं जाएँगे, नहीं तो आप अकेले हो आओ। समझ गए ना? तो बच्चों ने क्या किया, बच्चों ने अपना इनइक्वालिटी का रीज़न ये दे दिया, सपोज ये बच्चों का रीज़न है, बोलो हाँ है ना।
हाँ। हाँ।
तो आप देखिए कि एक कॉमन एरिया बन रहा है जिसमें दोनों की सहमति बन रही है, वो यहाँ से लेकर के थोड़ा यहाँ तक आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है, जिसमें ब्लू भी है और पिंक भी है, है ना।
हाँ।
बोले यस और नो।
यस।
तो ये जो रीज़न है इसमें दोनों की सहमति बन पाती है, है ना बेटा। ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी में बड़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार हमको ऐसे डिसीजन लेने पड़ते हैं जिसमें हमको दोनों को एडजस्ट करना पड़ता है। बोलिए यस और नो।
यस।
आपकी ज़िंदगी भी कुछ ऐसे ही चल रही, फिजिक्स को भी टाइम देना है, केमिस्ट्री को भी टाइम देना है, मैथ्स को भी टाइम देना है, इंग्लिश और हिंदी, समझ गए ना, और मराठी उर्दू वाले और जो होंगे बच्चे उनको भी टाइम देना।
हाँ।
मतलब आप भी इनइक्वालिटी अपनी रीज़न बिठालते बिठालते भैया पांच पांच इनइक्वालिटी आप मैच कराते बैठे हुए हो कि इसको भी सेटिस्फाई करूं, और उसमें से फिर आप अपना बेस्ट रिजल्ट निकाल करके लाओगे। लाओगे कि नहीं लाओगे?
हाँ।
हाँ, तो ये हमारी ज़िंदगी में है, बस हम उसको देखते नहीं है। तो बेटा ये जो रीज़न आपका कहलाएगा इसको हम बोलेंगे फिजिबल रीज़न। क्या कहेंगे?
हम्म ये जो हमारा रीज़न है ये फिजिबल रीज़न कहलाएगा। तो फिलहाल देखिए हमारा ये कहाँ पे मिल रहा है, ये अगर आप देखें यदि यहाँ पे, तो हमारा जो फिजिबल रीजन इस केस में मिल रहा है वो देखिए, जिसमें ग्रीन भी है यहाँ भी है, तो यहाँ से स्टार्ट हो करके चलो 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 ये इधर, फिर ये इधर आ करके ये इधर, बोलिए ऐसा नो।
यस।
हालांकि ये एक तरफ से खुला हुआ है, एक तरफ से क्या है, खुला हुआ है।
खुला।
क्लियर? बट आपको मैं बता दूं, जब आप प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करोगे तो आपको दो शर्तें पहले ही दे दी जाएंगी कि x greater than और equal to zero and y is greater than और इक्वल टू जीरो। क्योंकि आप कुछ भी करोगे ज़िंदगी में वो तो x और y जो वेरिएबल होंगे आपके, इनको आप बोलते हो डिसीजन वेरिएबल। क्या बोलते हैं? डिसीजन वेरिएबल। ये तो आपके हमेशा पॉजिटिव होंगे ना।
हाँ।
जैसे आप कुछ चीज़ें खरीदने जा रहे हो, कुर्सी और मेजे, यानी कि टेबल चेयर खरीदने जा रहे हो, बोलो जी यार।
यस।
अब आपको टेबल और चेयर खरीदना है तो लोगे तो पॉजिटिव नंबर में ही ना भाई साहब, निगेटिव तो जा ही नहीं सकता।
हाँ।
मतलब ये यूजलेस हो जाता है, ये यूजलेस हो जाता है, ये यूजलेस हो जाता है। तो आपका जो रीज़न है वो केवल बाउंडेड कहाँ से कहाँ हो करके, देखो यदि मैं अच्छे मोटे तौर पे बात करूँ, आपको मैं रीज़न दिखा रहा हूँ, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैंने पेन भी मोटा कर दिया। अब आप रीज़न देखो अपना, ये देखिए ये स्टार्ट होगा यहाँ से, क्योंकि पॉजिटिव की बात हो रही है फर्स्ट क्वाड्रेंट की, क्योंकि बाकी तो निगेटिव, उधर तो हमको जाके करना क्या है, कुछ मिलना ही नहीं हुआ।
हाँ।
फिर ये यहाँ पे आएगा, यहाँ बंद हो जाएगा, फिर ये यहाँ बेटा यहाँ से यहाँ चलेगा, और फिर ये बेटा यहाँ से यहाँ चलेगा। बोलो यस और नो।
यस।
ये बनेगा आपका फिजिबल रीजन। समझ में आ गया?
हाँ।
ये आपका बनेगा फिजिबल रीजन, इस पे आपकी इनइक्वालिटी काम करेगी। <clears throat> ओके, तो अभी फिलहाल ये फिजिबल रीजन आपका कैसा है बेटा? बाउंडेड है। कैसा है बेटा? बाउंडेड है। तो आपको दो प्रकार के सवाल आएंगे आपके सिलेबस में, एक बाउंडेड फिजिबल रीजन का भी सवाल आएगा और एक अनबाउंडेड का भी सवाल आएगा।
हाँ।
ओके, तो फिजिबल रीजन हमारा बाउंडेड भी हो सकता है, अनबाउंडेड भी हो सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लियर हो गया?
हाँ।
चलिए, तो ऐसे ही अब हमको फिजिबल रीजन बनाने को बोला जाएगा और हम फिजिबल रीजन बनाते हैं काफ़ी सारे। अभी हम सिंगल सिंगल प्रैक्टिस करेंगे, एग्जाम्पल लेकर के कुछ क्वेश्चन आपकी बुक में दिए हुए हैं, आप लोग करिए इसको बड़े आराम से। देन उसके बाद हमारे पास आएंगी L P P, linear programming problems. Linear programming problems मतलब वही हमारी घरेलू टाइप की समस्याएं, समझ गए ना। तीन आपको शर्तें दे दी जाएंगी, चार आपको शर्तें दे दी जाएंगी, ठीक है ना। पहली, भाई एक पार्टी कह रही कि हमको जम्मू जाना है, दूसरी पार्टी कह रही नहीं नहीं हम तो जाएंगे तो गुलमर्ग और सोनमर्ग भी हो करके जाएंगे, ये एक अलग इनइक्वालिटी। बोलो जी ये सोनो,
हाँ।
ठीक है ना। तीसरे फिर दादाजी और दादी जी वो भी बोल पड़े, बोले बेटा कि जो पैसा खर्च होगा वो बीस हज़ार से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, मतलब इसके अंदर ही होना चाहिए, ले उनकी भी बात मानो अब, ठीक है ना।
हाँ।
बुआ जी भी कूद पड़ी भाई साहब की हमको कम से कम पाँच हज़ार की तो शॉपिंग करवाना ही करवाना है, ले उनको भी बात धरो अब। तो कितने रीज़न आ गए? चार या पाँच। अब उन चार या पाँच को सबको सेटिस्फाई करते हुए आपको एक बाउंडेड रीजन बनाना है जिसमें सबकी बात मानी जाए। बोलिए हाँ है ना, ठीक है ना। जैसे जब आप घर से बाहर पढ़ाई करने के लिए इंजीनियरिंग मेडिकल जो भी करने जाते हैं तो उसमें कई चीज़ें देखी जाती हैं। नंबर वन सेफ्टी के पैरामीटर्स हैं, सेफ्टी सिक्योरिटी के पैरामीटर हैं, क्लाइमेट एनवायरनमेंट, पढ़ाई का माहौल अच्छा हो, ठीक है ना।
हाँ।
अब इस समय आपको यूक्रेन तो भेज नहीं देंगे पेरेंट्स आपके, बम गोले कर रहे हैं वहाँ, ठीक है ना। क्लाइमेट पढ़ाई वगैरह का अच्छा होना चाहिए, अच्छी पढ़ाई होनी चाहिए, बोलिए यस और नो।
यस।
फिर फाइनेंशियल्स भी देखने हैं आपको कि भैया सपोर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, एवरीथिंग। तो जब वो छः सात पैरामीटर, हेल्थ इश्यूज देखने हैं, खाना वगैरह बढ़िया मिल जाता है कि नहीं मिल जाता है, बोलो।
हाँ।
लद्दाख का कॉलेज तो नहीं लेना तुम्हें, खाना ही नहीं मिलता है ना, तो भैया ठीक है ना।
नहीं।
<clears throat> तो इसलिए हवा पानी कैसी है वहाँ की, हर चीज़ें क्लियर ना। तो हर चीज़ को देख करके, सारे पैरामीटर को देख करके वो एक फिजिबल रीज़न आपका बनेगा। बनेगा कि नहीं बनेगा?
नहीं।
नहीं बनेगा।
बन जाएगा।
क्यों नहीं बनेगा भाई? बनेगा ना। अब मैं यहाँ पे एग्जैक्टली ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ, इसको मत देखो, मतलब कुछ ना कुछ बनेगा, उसके अंदर फिर आपकी इनइक्वालिटी सेट होगी, मतलब उसके अंदर आपको अपने चांसेस तलाश करने पड़ेंगे कि मैं बेस्ट मेरा इन्वेस्टमेंट कहाँ पे है।
हाँ।
समझ गए?
हाँ।
इसीलिए इस मैथमेटिक्स को कॉमर्शियल मैथमेटिक्स का नाम बोला जाता है कि जब कोई इंडस्ट्री आती है तो सर्वे करती है। जैसे एग्जांपल चमड़े का प्लांट खोलना है तो भैया पानी की अवेलेबिलिटी कैसी है, लेबर पावर वर्क पावर कितनी है, समझ गए ना, लाइट कितनी आती, पता चला इंडस्ट्री खोल ली और लाइट ही नहीं आ रही तो कहाँ से मशीनें चलेंगी, क्लियर है ना।
हाँ।
लेबर सस्ती है कि नहीं है, वहाँ के लोगों की इकोनॉमिक स्ट्रेंथ कितनी है भाई साहब, अर्न कर पाएँगे लोग, उतने पैसे में काम कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे, एवरीथिंग खरीद पाएँगे कि नहीं खरीद पाएँगे, समझ में आ गया।
हाँ।
जब सारी चीज़ों को देखने के बाद, कई पैरामीटर में स्टडी करने के बाद फिर कोई रीज़न निकला, शायद देख लो मान लो ये रीज़न निकला, तो बेटा इस पर क्या होगा, इस पर वो अपने प्रॉफिट को तलाशने की कोशिश करेंगे कि हमारा प्रॉफिट क्या है या हमारा आउटपुट क्या है, समझ गए ना।
हाँ।
तो कल हम कल की क्लास में बताएँगे कि प्रॉफिट कैसे निकालना है। ये हम सब कुछ कर रहे हैं किसके लिए, प्रॉफिट के लिए, समझ गए ना।
हाँ।
सब कुछ जितनी भी कॉमर्शियल एक्टिविटीज होती हैं सबकी किसके लिए होती हैं, प्रॉफिट के लिए, क्लियर हो गया ना। तो हम देखेंगे कि हम इसका प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, और प्रॉफिट में कल हम पढ़ने वाले हैं बेटा एक मेथड का नाम है जिसका नाम है कॉर्नर पॉइंट मेथड। कौन सी मेथड बेटा?
कॉर्नर।
कॉर्नर पॉइंट मेथड। ये देखिए मैंने आपको कॉर्नर दिखा दिए हैं, <clears throat> ठीक है ना।
हाँ।
तो कॉर्नर पॉइंट मेथड। तो आइए आज की क्लास में हम फिजिबल रीजन ड्रॉ करेंगे। क्या ड्रॉ करेंगे? फिजिबल रीजन ड्रॉ करने वाले हैं।